हेलो गाइस, हम आज वीडियो बहुत दिनों के बाद बना रहे हैं, इसके लिए हम माफ़ी चाह रहे हैं। तो चलिए हम लोग HOLI SPECIAL DAHI VADA बनाते हैं। इसके लिए हमें क्या करना है ये आप देख लीजिए। मैंने 200 ग्राम उड़द दाल को ओवरनाइट भिगो के रख दिया था। सुबह मैंने मिक्सी ग्राइंडर में उसे पीसा और आप उसे पीसने के लिए ज़्यादा पानी का उपयोग नहीं करेंगे, बहुत थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के ही उसे पीसेंगे। और अब सबसे ज़्यादा मेहनत का काम क्या होता है कि इसे हमें हाथ से बहुत अच्छे तरीके से फेंटना है जब तक कि हमारा बैटर एकदम फ्लफी ना हो जाए, एकदम हल्का ना हो जाए। इसके लिए हम 10 से 15 मिनट इसे लगातार ऐसे ही हाथ से <clears throat> फेंटेंगे, जिससे कि हमारा बैटर एकदम स्मूथ क्रीमी हो जाएगा। इससे हमारे दही भल्ले बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। आप देखिए कि मैंने इसे फेंटा है और ये फेंटते फेंटते कितना ज़्यादा इसका कलर भी वाइट हो गया और ये बहुत ही हल्का हो गया है। इसे 15 मिनट हम घड़ी देख के फेंटेंगे अच्छे से। और देखिए कि आप मैं कितना क्वांटिटी कम था मेरा बैटर का और फेंटते फेंटते मेरा बैटर कितना ज़्यादा हो गया। अब इसमें हम मिलाएंगे 10 से 12 काली मिर्च दरदरा कुटा हुआ और 1 इंच अदरक का टुकड़ा। इसे भी मिला के अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। और उसके बाद हम एक चम्मच, एक पिंच, सॉरी, एक पिंच हम इसमें डालेंगे हींग का और उसे अच्छे तरीके से हम फिर से एक बार फेंट लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे तरीके से फेंट लिया है। अच्छे तरीके से मिलाने के बाद अब हम इसे तलेंगे। ये देखिए मेरा कितना अच्छा, कितना ज़्यादा हल्का हो गया है मेरा बैटर। ये थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप अगर इस तरह से बनाएंगे तो आपके दही भल्ले बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। ये देख लीजिए, मेरा थोड़ा वीडियो अभी ठीक से बन नहीं पा रहा है फ्रेंड्स। कुछ दिनों के बाद मेरा वीडियो अच्छे से आपके सामने होगा, इसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। ये देखिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, यहाँ कढ़ाई गर्म हो गया है और इसमें हम तेल डालेंगे। ये देखिए फ्राई करने के लिए तो कुछ फ्रेंड्स ज़्यादा ही तेल लगता है, इसलिए हम इसमें तेल डाल रहे हैं। अभी हम फुल फ्लेम पे तेल को गरम करेंगे और हमारा तेल बहुत ज़्यादा भी गरम नहीं होना चाहिए और ना ही कम गरम होना चाहिए। मीडियम गरम तेल ही ज़्यादा अच्छा होता है। इससे हमारे दही भल्ले या जब भी आप बेसन के भी पकौड़े बनाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा तेल को गरम नहीं कीजिए।
और अगर आप चाहते हैं कि हम अगला वीडियो आपको दही पकौड़े बना के दिखाएँ तो आप बताइएगा, मैं आपको वो भी बना के दिखाऊँगी। वो भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स। बेसन के पकौड़ों के साथ दही, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो अगर आप लोगों की इच्छा होगी तो मैं उसे बना, मैंने देख लिया है, तेल गर्म हो गया है। अब मैं इसे डाल रही हूँ छोटे छोटे अब देखिएगा ये कितना ज़्यादा फूल जाएगा। ये छोटे छोटे मैंने एक बैच डाल रही हूँ। इसे आराम से पानी में हाथ डिप कर कर के डालिएगा तो ये हाथ में चिपकेगा नहीं। इसे अच्छे से हम डाल देंगे। ये देखिए मैंने सारे दही भल्ले को तेल में डाल दिया है। ये मेरा पहला बैच में मैंने कुछ ज़्यादा ही डाल दिया था, लेकिन आप इतना ज़्यादा नहीं डालिएगा, थोड़ा कम ही डालिएगा ताकि इसे स्पेस मिले और ये थोड़ा फूले। ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा, मेरे गैस का फ्लेम अभी हाई है और इसे मैं इसी, इसी हाई फ्लेम पे ही पकाऊंगी और ये बहुत अच्छे से फूल जाएंगे। मेरा तेल बहुत ज़्यादा ही गर्म हो चुका था तो इसमें मैंने एक दो ड्रॉप्स पानी के छींटे मारे हैं जिससे कि हमारे तेल का टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाए। ये देखिए हम जब ये हमारा दही भल्ले बन के तैयार हो गए और ये देखिए फ्रेंड्स ये कितने फूले फूले बने हैं। मैंने इसी तरह से सारे दही बड़े को अच्छे तरीके से तेल में डीप फ्राई कर लिया है। और इस तरह के दही भल्ले को आप किसी भी तरह कितना भी ज़्यादा इसे तेल में डीप फ्राई करोगे तो इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, वो यही कलर में रहेगा। ये बिल्कुल लाल नहीं, क्योंकि हमारे दही भल्ले का बैटर बहुत अच्छे तरीके से फेंटा गया है। तो आप लोग भी जब भी दही भल्ले बनाएं तो उसे अच्छे तरीके से फेंटें। ये मेरा दूसरा बैच है, आप ये देखिए फ्रेंड्स। लेकिन हाँ, आप हाथ में ज़रूर थोड़ा-थोड़ा पानी जब भी आप दही भल्ले का एक पकौड़ा उठाएं तो उसे हाथ में पानी लगा के उठाएं तो उससे चिपचिपा नहीं होगा और बहुत अच्छे से गोल गोल शेप के आएंगे। ये देखिए खुद ब खुद ये पलट जाएंगे।
आप देख सकते हैं इसमें मैंने कम डाला है, जिससे कि ये अच्छे से, ये देखिए हमारा दही बड़ा खुद ब खुद पलट गया। और ये बहुत अच्छे से, जब भी आप दही भल्ला बनाते हैं दो चार ड्रॉप्स हल्का पानी का छींटा दूर से मारिए, ये पानी के छींटे से ये दही भल्ले अपने आप पलटेंगे, आपको कल <clears throat> कलछी चलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे दही भल्ले कितने अच्छे से बनके तैयार हुए हैं। ये हम गैस को भी फुल फ्लेम पे रखेंगे, इसको मीडियम नहीं करेंगे। ये बहुत अच्छे से तैयार हो गया हमारा दही भल्ला। हम लोग इसे निकाल लेंगे। ये देखिए सारे को उलट पुलट के हम अच्छे तरीके से बना लेते हैं। बहुत अच्छे से ये फूल गया है और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा, अंदर से जालीदार भी बनते हैं ये इस तरह के दही भल्ले। ये देखिए ये सारे हम निकाल लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कितने अच्छे इसे फुल फ्लेम पे बनाया था, लेकिन इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ। अब देखिए हमारा फाइनल रिज़ल्ट। ये देखिए मेरे दही भल्ले कितने ज़्यादा सॉफ्ट, आप देख सकते हैं ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। इसे हम पानी पानी में डाल देते हैं, आप लोग को तो पता ही होगा दही भल्ले को पानी में डालना है। ठीक है फ्रेंड्स, ओके, थैंक यू.